नमशकार में जितेंदर जेन और आप देख रहा हैं खबर समय जगत आई नजर डालते हैं आज की को स्पाजा तरीन खबरों पर चुनावायोग की कान में शिवसेना आगी जनमत संग्रह करके एवियम का विरोध करेगी यदि फिर ऐसा नहीं हुआ तो उग्र आंदुलन करके चुनाव का वहिसकार करेंगे कारिक्रम में भुवनिष्वर मिश्रा, प्रदीश सचिव, संतोश यादव, रोश्नी तीवारी, महिला यूबाज, सैना, जिला अक्भाद्द इक्ष योगेश कर्मा, बरिष्टी जिला उपाद्दिक्ष, योगेश कर्मा, सुनी दुवे, जिला उपाद् इक्ष अध्य, अप्पा कोलार नगर अद्धिक्ष संतोश संतकर जिला मंत्री दीपक सुर्वेंसी हुजूर विधानसवा उपादिक्ष राजयादव विधानसवा सचिव आदिश्तिवारी पुजारी संग अद्धिक्ष सहें अन्य पार्टी की पदादिकारी उपस्ते थे जहां तक EBM की बात है तो EBM के उपर जो भरोसा है जंता का उठता जा रहा है और जब भी कांग्रेस या भाजपा जैसे कांग्रेस हारती है तो EBM के उपर दो सार उपन कर देते हैं अभी जैसे गुजरात में कांग्रेस हारी तो बोल दिया कि वहीं खराब है लेकिन मैं कांग्रेस वालों से भी और दूसरी पार्टी के लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि अगर EBM इतिनी खराब है वाई कमनलाज जी EBM इतिनी खराब है तो लोगों को सड़के उतर के अंदोलन करें गाउंगाउं लोगों को EBM के खिलाब जोने जागरू करें लेकिन लोगों को बेबकूप बनाने का काम आप भाजपा और कांग्रेस कर रही है ये बेबकूप ना बनाये जाए जनता आप मद्द प्रदेश की बेबकूप नहीं बन सकती है तो इसलिए हमारा कहना है कि जहाता कि EBM हटाओ देश बचाओ का मामला है तो हमने इसकी सुरुआत मद्द प्रदेश से कर दी है और ये मुद्दा जो है गाओं-गाओं से लेके पूरे देश तक जाएगा पूरे देश से हमारे पास फोन आये है और आने वाले समय में हम और भी कारकर्म करेंगे गडबंदन को लेकर तो हम हमारा कारकर्म हर मैने चलेगा और आने वाले नमबर दिसमर में हम EBM के खिलाब यहाँ पर भुपाल की धर्ती पे दो लाख लोगों का एक बड़ा जलसा करने जा रहे है और जिसमें हम देश के अन्य नेताओं को भी इदर बुलाएंगे देखिए जहां तक वहिश्कार की बात है हमारा मकसद के बल यह है कि हम EBM के खिलाब आम जनता को हम जागरू करें जर्मनी ने इसको संबैदानिक घुशित किया है नीधर लेंड ने इसको रिजेक्ट कर दिया अमेरिका इंगलेंड ने भी इसको रिजेक्ट कर दिया क्योंकि चंद्रियान लाखों किलूमेटर दूर जाके नीचे से जब कंट्रोल कर सकते हैं तो आभी को कंट्रोल किया जा सकता है क्योंकि मानों-ब्रमी इसको कंट्रोल किया जा सकता है हम जदा जागू करेंगे और इबिय में के खिलाब हम को सबता मिलेगे यह बात का प्रश्ण है अभी हमारा बाद द्हाई साल है Two Saud voice俺 का मौकव करने द कि आपने पर देशन कर रहे हैं कि आए दिन आरोप प्रतरोप लगते आ रहे हैं कि एवियम के विपक्ष में समस्त पार्टी है लेकि भाजपा जो आए तो इसके पाक्ष में हैं और शुक्ति वह नहीं चाहती कि इवियम हटे इसके विरोध में आम जो है धरना संकेति धरना कर रहे हैं और साथ में ही से बड़े पैमाने पर भी आगे बढ़ाएंगे आप और भी पार्टी कह रही है लेकिन इसमें आप शिवसेना और आपके लाव कुछ पार्टी आं सायो अगर इवियम नहीं हटाए जाएगी तो शिवसेना के बड़े अधिकारियों से चर्चा कर इसके बारे में हम कुछ बोल पाएंगे बोपाल से खबर समय जगत के लिए संबादाता शक्ती भारती की रिपोर्ट लाटेस्ट नूस्ब्सक्राइब टो चैनल और प्रस्टी बल इकन